Hello guys, welcome to our channel. और आज हम सीखने वाले हैं भारत के सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। फ्रेंड्स, इसमें से कई सारे फैक्ट्स पिछले एग्जामों में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जाम्स में भी इनके आने के चांसेस ज़्यादा है, इसलिए हम इनको सीखते हैं। पर इससे पहले मैं कहना चाहूँगी कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर करना और लाइक करना, जिससे कि हमें और नए वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिल सके। तो आइए सीखते हैं। पहला फैक्ट है, सर्वाधिक हिरण पाए जाते हैं कहाँ? भारत में। रणथंभौर वन्य प्राणी अभ्यारण्य प्रसिद्ध है, तो किसके लिए? टाइगर के लिए। भारत का सबसे महंगा शहर है तो कौन सा है? मुंबई। पोंग बांध स्थित है कहाँ? तो व्यास नदी पर, हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है, थीन बांध स्थित है तो ये रावी नदी पर पंजाब में स्थित है। मकर रेखा को दो बार काटती है तो लिम्पोपो नदी काटती है। भारत वर्ष की जल क्षेत्र सीमा है तो 12 नॉटिकल मील है। हिमाचल पर्वत श्रेणी की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित दर्रा कौन सा है? तो काराकोरम दर्रा है। और कितना ऊंचा है ये? अठारह हजार दो सौ बानवे फीट। ठीक है, काराकोरम दर्रा हिमाचल पर्वत श्रेणी का सबसे ऊंचा दर्रा है। नेक्स्ट है, एक डिग्री देशांतर में अंतर होता है तो चार मिनट का अंतर होता है। भारत की सबसे लंबी स्थलीय सीमा किसके साथ है? तो बांग्लादेश के साथ है। मोस्ट मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट भी हुआ। नेक्स्ट है, भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा है तो ये अफगानिस्तान के साथ में है। पूर्व का बोस्टन कहा जाता है किसे? तो अहमदाबाद को कहा जाता है। नेक्स्ट है, अरुणाचल प्रदेश पहले जाना जाता था तो पहले इसे नेफा के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है, समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक है तो केरल है। जलोढ़ मिट्टी जो कि सर्वाधिक उपजाऊ मिट्टी है, अधिकता होती है, इसमें किस चीज़ की अधिकता होती है? तो कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होती है। लाल मिर्च के उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश है। नेक्स्ट है, भारत के सर्वाधिक क्षेत्रफल पर पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? तो जलोढ़ मिट्टी है। कावेरी नदी जल विवाद किसके बीच में है? तो ये कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में है। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग कहाँ बहता है? तो मध्य प्रदेश में बहता है। नेक्स्ट है, अरावली पर्वत श्रृंखला विभाजित है तो ये लूनी और व्यास नदी के द्वारा विभाजित है। एक सींग वाला गेंडा कहाँ पाया जाता है? तो ये कांजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है, जो कि असम में है। नेशनल वुड फॉसिल पार्क कहाँ स्थित है? तो ये जैसलमेर राजस्थान में स्थित है। कहाँ पर है? जैसलमेर राजस्थान में। National wood fossil park. Next है, भारत में सर्वप्रथम तेल परिष्करण संयंत्र स्थापित हुआ था तो डिगबोई में हुआ था 1901 में। सर्वोत्तम प्रकार का कोयला है तो एंथ्रासाइट है। ग्रेनाइट उदाहरण है, ये अग्नेय चट्टान का उदाहरण है। स्वेज नहर का निर्माण कब हुआ था? तो अठारह में हुआ था। कब हुआ था? अठारह में। स्वेज नहर का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो 1956 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1956 में। पनामा नहर का निर्माण कब हुआ था? तो 1914 में हुआ था। कब हुआ था? 1914 में। नेक्स्ट है, भारत की जलवायु है तो कैसी है? उपोष्ण कटिबंधीय मानसूनी जलवायु है। भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून का आरंभ होता है तो कब होता है? मध्य जून से लेकर सितंबर तक। भारत की सबसे बड़ी जनजाति है तो गोंड जनजाति है। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 मार्च को मनाया जाता है। मार्च के महीने में वैसे भी पानी की कमी रहती है तो मार्च के महीने में मनाते हैं। क्षोभ मंडल की मोटाई बढ़ती है तो कब बढ़ती है? गर्मी के दिनों में। नेक्स्ट है, एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा है? तो सिंगापुर है। एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी होती है तो कहाँ पर होती है? विषुवत रेखा पर होती है। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो कोटोपैक्सी है, जो इक्वेडोर पर है। नेक्स्ट है, पृथ्वी की सतह के नीचे का द्रवीभूत सेल यानी मेघ क्या कहलाता है? तो इसे हम मैग्मा कहते हैं। सुंडा गर्त स्थित है तो ये हिंद महासागर में स्थित है। वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? तो आर्गन है। क्षोभ मंडल की धरातल से ऊंचाई कितनी है? तो चौदह किलोमीटर है। संचार उपग्रह स्थित होते हैं तो कहाँ स्थित होते हैं ये? आयन मंडल में स्थित होते हैं। रोटी की डलिया कहा जाता है तो किसे कहा जाता है? यूक्रेन यूरोप को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? यूक्रेन यूरोप को रोटी की डलिया कहा गया है। नेक्स्ट है, ग्लोब पर दाब कटिबंधों की संख्या कितनी है? तो सात है। वर्षा की मात्रा मापी जाती है रेनगेज से। भारत का दक्षिणतम द्वीप कौन सा है? तो ग्रेट निकोबार द्वीप है जो कि सबसे दक्षिणतम है भारत का। नेक्स्ट है, कालाहारी मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो ये दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में स्थित है। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि है तो डेविस जल संधि सबसे चौड़ी जल संधि है।
समुद्री जल की औसत लवणता कितनी होती है? तो 35 प्रतिशत होती है। कितनी होती है? 35 प्रतिशत। विश्व में सबसे ऊँचा ज्वार आता है तो कहाँ आता है? फंडी की खाड़ी में आता है। कहाँ आता है? फंडी की खाड़ी में। मर्रे डार्लिंग नदी बहती है तो ये ऑस्ट्रेलिया में बहती है। डंकन पास स्थित है तो कहाँ स्थित है ये? दक्षिणी अंडमान तथा छोटा अंडमान के बीच में। जो डंकन पास है वो दक्षिणी अंडमान और छोटा अंडमान के बीच में स्थित है। नेक्स्ट है, भारत स्थित है तो ये उत्तर पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। तुलबुल परियोजना संबंधित है तो झेलम नदी से संबंधित है। एशिया का बंजर भूमि है तो थार मरुस्थल को एशिया की बंजर भूमि कहते हैं। सहारा मरुस्थल स्थित है तो ये उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। पारा उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो स्पेन है। सर्वाधिक प्रवासी जनसंख्या पाई जाती है तो कहाँ पाई जाती है? संयुक्त राज्य अमेरिका में सबसे अधिक प्रवासी लोग पाए जाते हैं, यानी कि दूसरे देशों से आए हुए लोग संयुक्त राज्य अमेरिका में अधिक हैं। नेक्स्ट है, जकार्ता का प्राचीन नाम क्या है? तो बटाविया है। क्या है? बटाविया। नेक्स्ट है, गंधक उत्पादक में अग्रणी देश कौन सा है? तो गंधक के उत्पादन में यूएसए अग्रणी है। विश्व का सबसे बड़ा मोटर वाहन यानी कि कार उद्योग केंद्र स्थित है तो डेट्रॉइट में है और ये उत्तरी अमेरिका में है। डेट्रॉइट उत्तरी अमेरिका। नेक्स्ट है, दक्षिण अमेरिका के वृक्ष रहित घास के मैदान क्या कहलाते हैं? तो ये पंपास कहलाते हैं। नेक्स्ट है, रुद्र सागर झील कहाँ स्थित है? तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। प्राकृत प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा गया है? तो ज्वालामुखी को कहा गया है। मीटियोरोलॉजी में किसका अध्ययन करते हैं? तो मौसम का अध्ययन करते हैं। विश्व का सबसे बड़ा नदी मुहाना यानी डेल्टा कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा हमारे भारत में है और ये पश्चिम बंगाल में सुंदरबन डेल्टा है जो कि गंगा नदी के द्वारा बनाया गया है। नेक्स्ट है, नियाग्रा जलप्रपात स्थित है तो ये यूएसए में है। सुंडा गर्त अवस्थित है तो ये हिंद महासागर में है। ग्रेट बैरियर रीफ स्थित है तो प्रशांत महासागर में स्थित है। मृत सागर अवस्थित है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये, तो ये जॉर्डन और इजराइल के बीच में है। मृत सागर कहाँ है? जॉर्डन और इजराइल के बीच में है। सिटी ऑफ गोल्डन गेट किसे कहा जाता है? तो सैन फ्रांसिस्को नगर को कहा गया है। एशिया का क्षेत्रफल कितना है? तो चौवालीस मिलियन वर्ग किलोमीटर। कितना है? चौवालीस मिलियन वर्ग किलोमीटर। नेक्स्ट है, विषुवत रेखा पर एक दिन की अवधि होती है तो 12 घंटे की होती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी एक घंटे में कितना घूमती है? तो पंद्रह डिग्री देशांतर घूमती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी की आयु का आकलन किया जाता है तो यूरेनियम डेटिंग के द्वारा किया जाता है। चीन की स्थलीय सीमा लगती है तो तेरह देशों के साथ में लगती है। रेडियो तरंगे परावर्तित होती है तो कहाँ से? आयन मंडल से। यूरेनियम उत्पाद में अग्रणी देश कौन सा है? तो कनाडा है। और यूरेनियम क्या है? एक रेडियो एक्टिव मटेरियल है और इसका सबसे अधिक उत्पादन कौन करता है? तो कनाडा करता है। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलेगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके और बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देना। एंड इसके आगे के क्वेश्चन मैंने नेक्स्ट वीडियो में डाले हैं, तो इसके बाद नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर देखें। And thank you so much for watching my channel. Thank you.